अर्ज किया है एक्जाम में कोश्चन छोडने का नहीं मिलेगा आपको कोई तर्क, क्यूंकि आज हम सीखने जा रहे हैं टाइम एंड वर्क, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल डियर सर में, आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे टाइम एंड वर्क, वीडियो प दोस्तो सबसे पहले हम करेंगे concept के लिए और ऐसे जिंदों की भर नहीं भूलेंगे, उसके बाद बहुत सारे question solve नहीं है, इस वीडियो में आज आप ही, मैं नहीं करूंगा आप करेंगे question solve, तो सबसे पहले concept समझी मेरे साथ धियान से बिल्कुली, हाँपने नजर गढालो बोड के उपर देखिए दो लड़के हैं हमारे पास हाजा भाई दो लड़के हैं हमारे पास एक है राम और दूसरा है रहीम बाबा राम रहीम मत समझना इसको तो राम जो है वो एक दिन में दो कुरसिया बनाता है और रहीम थोड़ा सा सुस्त आदमी है यह क्या करता है यह दिन में एक ही बना पाता है, तो अगर हम साथ दिन की बात करें, तो ये एक दिन में दो बनाता है, तो साथ दिन में कितनी बनाएगा, कितनी ये बनाएगा, चोहदा कुरसियां, साथ दुनी चोहदा, और रहीम जो है, क्योंकि एक दिन में एक ही बना पाता है, तो ये साथ द बन रही है ना एक दिन में दो बन रही है टाइम कम लग रहा है तो काम हो रहा है आपका ज्यादा और यहां पर टाइम लग रहा है ज्यादा एक दिन में एक ही बन पा रही है तो यहां पर काम हो रहा है कम के लिए है ना टाइम लग रहा है कम तो काम हो रहा है ज्यादा टाइ तिरिया हम ये समझें कि Time और Work ये जो होते हैं ये आपस में उल्टे होते हैं यह है पंगा और का इसमें होते हैं ये ध्यान आप यह चीज़ यहां भी ठाली जी क्या अगर किसी चीज़ को करने में क्या लग रहा है टाइम कम लग रहा है तो वो चीज़ क्या होगी वो ज्यादा बनेगी, अगर किसी काम को करने में, टाइम ज्यादा लग रहा है तो वो काम कैसा होगा, वो कम हो पाएगा, कोई बहुत त convey बहुत तेज भागता है, ठीक है, तो क्या करेगा, वो टाइम कम लेगा, और दूर तक भाग पाएगा कोई मोटा अदमी है तो क्या अगर वो भागेगा तो वह टाइम ज्यादा लेगा भागने में और भाग भी कम पाएगा तो ये बात विलकुँ ध्यान से बिटा लिजी होते हैं यह बाद ध्यान रखिएगा बस ये पूरे चैप्टर का निचोर बता रहा हूं में आपको time over उल्टे होते हैं यह दिहान लगना पहले बात दिहान लगने की यह है अब दूसरी बात एक और है इसमें वो क्या है कुछ सवाल इस टाइप के भी आते हैं कि बान लीजिए दो हैं कोई आदमी ए और बी जो है उसकी efficiency दुगनी है बी के मुकाबले efficiency माने उनकी का काम करने की शमता मतलब अगर बी एक कुरसी बना पा रहा है तो एक दो बना लेता है इसका मतलब यह हुआ एक की जो efficiency है एक की जो लगेगा दो टाइम और अगर यह दो बना पा रहा है तो इसको लगेगा एक टाइम मतलब टाइम ढूंकि वहना भी तो तैज रहा है न तो यहां से एक चीज्स और क्लिया रहोगी क nor के Efficiency और टाइम भी सिल्टे होते हैं शमथा काम करने की Efficiency और टाईम ये भी आपस में उल्टे होते हैं कोई जादा Efficient है बहुत स्पीर से काम कर रहा है तो जाहर सी वाद उसको आरहम और сожалению कि ये स्यादा लगेगा है तो इसको यह हले दूसरी बात क्या कि Efficiency से टाइम शमता और टाम भी आपस में कैसे होते हैं उल्टे होते engaged आप यहां से हम क्यों सकते हैं कि मान लिजी काम को 15 शुटे हो सकते हैं कि मारों को क्या distintos स्थे तो एक दिन में कितना काम करेइगा यह इसका काम करेता एक लोगा हूगा क्योंकि हमें पता है टाइम और वर्क उल्टे होते हैं जब 15 दिन टाइम लगा तो काम कितना हो एक बटा पंदरा उल्टा इसी तरह किसे आप समझ सकते हैं कि मालेजी कुछ किसे क्या करता है दस दिन में काम पुएा कर लेता है या फिर उसका जो काम है वो दस है ठीक है तो वो कितना डाइम लगा वो लगाएगा एक बटा दस तो यह उल्टा चलेगा वासई चैप्टर का पूरे चैप्टर का निचोड़ अब आपने सीक लिया आइए अब आते हम को दोस्तों कि लाइन लगने जा रही है और हर कुछन को चेंज होंगे तो ध्यान से कशीफन पढ़ेंगे हम यहाँपर पहला सवाल है हमारे पास एक किसी काम को 10 दिन में पूरा कर रहा है भी हिसे 15 दिन में पूरा कर सकता है तो दोनों मिलकर इस काम को कितने दिन वे करेंगे प बता रहा हूं, जो आपको easy लगे, आप उससे कर देना, कोई tension की बात नहीं है, पहला तरीका क्या है, एक इसी काम को 10 दिन में पूरा कर रहा है, इसका मतलब, उसका काम कितना होगा, उसका काम होगा, एक काम कितना काम होगा, एक बटा 10, अभी तो हमने पढ़ा है न, time and work उल् कीलता होता है, ठीक है, तो यहा आगया A का और यहा आगया B का, बस अब हमने यह बताना है, कि दोनों मिलकर, कितना काम करेंगे, कितने दिन में करेंगे, तो A और INE, to a plus B, दोनों का कां काम को आप मिला दीजिए, a का काम जो है, oneघए 10 है, और b का काम जो है, वो is 15 है, LCM लेकर solve कर लो time and work में हैं क्या LCM ले लो यहाँ पर 15 और 10 का LCM कितना होता है बताइए मुझे कितना होता है 15 और 10 का LCM होता है 30 LCM हमने ले लिए फिर क्या करते हैं नीचे वाले से divide उपर वाले से multiply तो 10 से 30 की divide करेंगे 3 बार जाएगा 10 तियां 30 और 3 एकम 3 हो जाएगा इसी तरह से पिलस की जाएगा पंदरा की नीचे वाले से divide करेंगे 15 दूनी 30 दो बार करता दो की उपर वाले से multiply करेंगे 2 एक कम 2 3 और 2 हो गए आपके 5 बटा 30 यह कड़ जाएगा 5 एक पांच पांचिंग 30 एक बटा 6 से कड़ गया और यह तो आगे इनका काम दोनों मिलकर एक बटा शे काम करेंगे और काम का उल्टाने उलटा इसे का ने क्या होग छे तो दोनों मिलकर 216 दिन में complete करने यह तरीका तो है आपक यह आपको यह वाला आसानर्य के वाला एपलाई करो दूसरे वाला बताने जा रहा हूं यह शौट ट्रिक भी है तो इसको भी सीख लो आप देखिए यह बहुत सिंपल हमसे सवाल में कहा कि एक काम को 10 दिन रहा है और B जो A वो उसी काम को 15 दिन में कर लेता है तो दोनों को LCM कितना होगा हम सबसे पहले हम इस तरह से लिखकर LCM ले लेंगे 10 और 15 का LCM होगा 30 और हम तीको 10 से डिवाइड करेंगे तो तीन बार जाएगा 10 तीय को 35 से डिवाइड करेंगे तो 2 बार जाएगा 15 धुली इन जोनों को करकर लेंगे 3 और दू हों को पांच लेका कृसि तो यह तो5 बनाइं बना रहा है तो यह त इंध थion चे और unboxing 30 दिन आगह है 5 अगला सवाल आ चुका है और इसमें है हर सवाल में चेंज होगा तो सवाल पढ़िए यहां पर मेरे साथ यदि ए और बी मिलकर किसी काम को 15 दिन में पूरा करें तधा अकेला को 20 दिन में पूरा करें तो कितने दिन में पूरा करें घबरानाहीं ट्रिक लगाएंगे वही तरीक फॉलो करेंगे जैसा रही हैं हम से पहले बोला कि दोनों मिलकर A और प्लस B दोनों मिलकर एक काम को 15 दिन में पूरा कर रहे हैं और B जो है ना यह अकेला उसी काम को कितने दिन में कर रहा है 20 दिन में कर रहा है कोई टेंशन वाली बात नहीं इनका LCM ले लो 20 और 15 का LCM होगा कितना 60 60 होगा 15 को अब 60 को डिवाइट करें 15 से तो 15 चौक 60 है आजाएगा और 20 से करेंगे तो 20 आ 50 काम रहे हैं और B जो है वो एक दिन में कर रहा है कितना तीन काम को तो A और B दोनों मिलकर एक दिन में 4 बना रहे हैं और B अकेला जो है वो सिर्फ तीन बना रहा है, तो अगर हम इन चार में से तीन माइनस कर दे तो A कुरसी आएगी, यह A कौन बना रहा है अकेला, यह बना रहा है A, दोनों की mix चार थी, B की तीन आई है, B की तीन हमने हडा दी, जो बची वो A की आ गई तो A एक दिन में एक ही लगे तो इसका आंसर आएगा सिक्स्टी डेस ऑप्शन है इसका कौन सा ऑप्शन एक साट दिन में वो कुर्सियां अकेला बनाएगा बहुत ही एजी हो जाएगा आगे एक कुछ और चेंज करेंगे उसके अंदर दोस्तों अब आ गया है एक एफिशेंस्टी शमता वाला सवा रहे हैं हर सवाल पढ़ लो यहां पर मेरे साथ राम रहीम से राम रहीम से दुगनी गती से काम करता है ठीक है सवाल में से क्या कहा गया है कि राम है और रहीम है यह दोनों है और राम जो है ना वह रहीम से दुगनी गती से काम करता है इसका मतलब यह कि अगर रहीम बना र यह हमसे सवाल में कहा गया है अभी तक यदि दोनों मिलकर किसी काम को बारा दिन में पूरा करें तो राम अकेला उसे कितने समय में करेगा हमसे कहा गया अगर यह दोनों मिलकर किसी काम को बारा दिन में कर लेते हैं तो राम अकेला उसको कितने दिन में करेगा इसकी शौट ट थी और बारा दिन में ये काम को पूरा कर रहे हैं यहां नहीं करता हूं मैं बारा दिन में ये काम को पूरा कर रहा है हमसे सवाल में कहा गया है तो करना क्या है आपको इनके जो रेशो बनेगा बल्टिप्लाइ करके उसकी प्लस तो आप लिखेंगे ऊपर दो रिक तीन जिसक कि पूछा है तो राम अकेला उसे कितने समय में करेगा जिसका पूछा है उसका रिशु आप इसके नीचे लिख दो सौल कर लो तो डो चिंग 12 शी ती या 18 18 दिन लगेंगे राम को करने कितना आसान सवाल क्या करना है जितने दिन है वो लिखो दोनों की रेशो को प्लेस करके उपर लिखो जिसका पूछा है उसकी डिवाइड में रिक्दो सौल करके आंसर लिया हो तो राम को 18 दिन लगेंगे उस काम को अगर वो अकेला करता है तो ऑप्शन बीस का सही आंसर होगा सवाल पढ़ो मेरे साथ यहां पर सवाल है एकेला किसी काम को 18 दिन में तथा भी अकेला उसे 15 दिन में पूरा कर सकता है और भी अकेला उस काम को 15 दिन में कर सकता है अब भी अकेले ने इस पर 10 दिन काम करके छोड़ दिया यह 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 भी है न यह भगोड़ा नहीं है तो हमसे पूछा है आप कितने दीन में पूरा करेगा यह बताना है बहुत आसान तरीके सी अलग किना भांप अलग करना नहीं है हमने है किसी काम को अठारा सैनथा नहीं अकेला कर लेता है है यहीं तो कहा गया है अब इनका अगर हम LCM लेंगे अटारा और 15 का LCM आएगा आपका 90 नभबे नभबे को डिवाइड करेंगे 18 से तो 1850 होता है और नभबे को 15 से करेंगे तो 15-90 होता है तो अगर वो टोटल काम 90 है कुरसियां ले आइगे 90 कुरसियां टोटल बनानी है तो A जो है एक दिन में 5 कुरसियां बनाता है और B जो है एक दिन में 6 कुरसियां बनाता है अब B ने 10 दिन काम किया ठीक है एक दिन में वो 6 बनाता है, तो 60 कुरसियां बन चुकी है, 60 कुरसियां कम कर दो, कितनी कुरसियां बची, 30 कुरसियां बची, अब भी भाग गया, भी ने अपना भगोड़ा बना दिखाया, और भाग गया, अब ये जो 30 कुरसियां है, इसको बनाने में एक इतना टाइम लेग यार देख लो ना आप कितनी आराम से कोशन उते चले जा रहे हैं एक कोशन और लेते हैं कुछ और चेंज करते हैं आप वीडियो छोड़के मत भागना क्यूंकि सवाल आ चुका है भाग काजी से छोड़कर आप एक्जाम में भाग जाते हो तो ये वाले सवाल भी सीख लो इस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे भाग है घवराने की जरूरत नहीं है मैत का डर खतम कर दूँगा आपका देखिए क्या करना है आपको वही करना है जो करते आ रहे हैं एब इसी तीन बंदे हैं अब एक बात ये समझे आप ए जो है वो आधा एक बड़ा दुका मतल और इस का मतलब ये कि चो है वो एक काम को दस दिन में करता है ये कहा गया है ठीक है इस तरह से हम B का निकाल लेंगे नो दिन में करता है तो नो दिन तीन पंजे पंदरा यहां से आ गया भी उस काम को पंदरा दिन में करता है बिलकुल इसी तरीके से सी का भी निकाल लेंगे सी का है दो बटा तीन भाग आठ दिन में करता है तो दो बटा तीन करता है तो तीन बटा दो कर दो उल्टा कर दो तो सी का ही पूरा निकल के आ जाए थे 60 60 अब आब करते हैं zar 60 भार जाएगा 15 14 साथ चार बार जाएगा और 12 50,60 होता है तो यह तो यह हो चुके हैं तो वही समझेंगे टोट ल कुर्सिया बनाए 60 बनानी, नहीं कि बनाता है 6 कुर्सिया कंच यह बनाता है ड चार बार रहा है बनाता है तो यह तेनओ एक दिन में 15 कुरसियां मिलकर बना बाते हैं बनाने कितनी है टोटल 60 कुरसियां एक दिन में 15 बना रहा है तो 60 से डिवाइड कर देंगे 15 चोक 60 तो वो तीनों मिलकर 4 दिन लगाएंगे और सारा काम पूरा हो जाएगा तो option B इसका सही answer होगा 4 दिन देखा आपने कितना असान एक सवाल और लेते हैं कुछ और चेंज के साथ तो दोस्तों आईए आखरी सवाल की तरफ बढ़ते हैं इस वीडियो का चैप्टर का नहीं चैप्टर चलेगा पार्ट्स आएंगे और आने वाले पार्ट्स में तो मैं आपको जादू दिखाने वाला हूं बिना इसके time and work क कोशन सॉल्व करेंगे हाँ जी मार करकी जरूरत नहीं पड़ेगी तो आईए अब यह सवाल समझते हैं एक किसी काम को बारा दिन में पूरा कर सकता है ठीक ए है वो किसी भी काम को बारा दिन में पूरा कर लेता है एक तुलना में मतलब एक कंपेरिजन में बी जो है वो 60% अधीकारी कुषल है मतलब वो बी जो है वो 60% ज्यादा महन्ती एफिशीएंट है चलो कोई तो महन्ती आया वन्ना तो भगोड़ेते हैं सारे अब क्या है उसी काम को पूरा करने में पी कितना समय लेगा तो हमने बताना भी का समय भी कितना टाइम लेगा उसी काम को करने मे लेकिन बी उससे 60% जादा कार्णी कुशल है तो देखिए क्या करना है आपको यह उस काम को 12 दिन में कर रहा है तो एक काम कितना होगा पर डिका एक काम होगा एक बटा बारा यही तो पड़ा है ना अमने टाइम और वर्क उल्टा होता है तो जब वो 12 दिन ले रहा है तो काम कितना होगा इसका एक बटा बारा होगा अब इस काम का बी 60% क्या है कार्णी कुशल है more efficient है इस काम से मतलब एजो एक बटा बारा काम कर रहा है ना भी से 60% ज्यादा काम करता है तो बी कितना काम करता है उसको निकालने के लिए क्या करेंगे 160 सो में जितना वो effective है क्योंकि 100% तो ये खुद भी कर रहा है ना लेकिन 60% ज्यादा है तो क्या करेंगे 160 करेंगे 100% उसका पूरा एका और 60% भी ज्यादा है तो 160% के लिए हम लगा देंगे नीचे यहाँ पर 100% बदिया है हमने 60% यह हो गया इसको जब हम solve करेंगे तो यहां से हमने 0 से 0 उड़ा दी और 4 त 小時 16 तो उपर बचा हमारा 4 और नीचे बटा बचा 30 और 10 तो यह आपका 30 30 तो यहाँ गया आपका आरे और करते ना चाहरे वी हम सुबह से क्या पढ़ रहेंगे तो पढ़ रहें टाइम और वर्क उल्टा होता है तो ल्टा कर दो यह इसका वर्क निकला इसका उल्टा करता तो तो चार बटा का उल्टा हो जाएगा तीस बटा चार और इसको डिवाइड करेंगे आप तो चार सत्ते अठाइस बचेगा दो पॉइंट लागे उता रहेंगे जिए चार पंजे बीस सेवन पॉइंट फाइफ यह आगया अंसर अरे यह तो ऑफ्शन में है यार यह रहा ना एक बटा दो का मतलब पॉइंट फाइफ भी तो होता है साड़े साथ तो बी को उस काम को करने में साड़े साथ दिन लगेंगे तो यह वीडियो में यहाँ पर रोकते हैं इसको शेयर कर देना और लाइक और कमेंट करके मुझे बता देना कि टाइम एन वर्क आपको समझ में आया है या नह पर आपके लिए यहां पर आपके लिए यहां पर आपके लिए आ चुका है वह भूलिया था मैं आपका यहां पर आंसर मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल गलत नहीं होने चाहिए वन्ना पिटाई हो जाएगी है